निमाट छेत्र में सुख सम्रद्धी शांति की कामना को लेकर नवगर मंदिर से शुरू हुई पांच दिनी पंचको सियात्रा शुक्रवार को संपन हुई करीब पांच हजार सदिक शुखत अनुभूती लेकर वापस नवगर मंदिर लोटाएं यात्रा की शुरूवत 19 दिसंबर को कुंदा तट इस्थित स्री नौगरा मंदिर से की गई थी यात्रा लोटने पर शृधालों ने नौगरा भगवान के दर्शन किये कई शृधालों ने भगवान सत्तिनारेंड की कथा भी कराई यात्रियों के तिरुपती भक्त एवं रव और भक्त महिला पुरुष बच्चो पद यात्रा में शामिल हुए थें। करीप 35 किलोमेटर की यात्रा में 20 गाओं की सिमाओं से होकर गुज्रे। विभीन पडाओं पर तहरते हुए रोजाना 15 किलोमेटर का सफरत ही किया। खरगौन से ब्यूरो की रिपोर्ट रूम जया सुर्या भगवार। शाम दी यहाँ जया सुर्या भगवार। बोर्टरय रच्या रच्चया थें। स्थाल से मेला में अर गर हर आग बंवे ओर भाहिमा इमानर और आज अर्या सुर्य भगंवाद में पर लुजैन नारा ए स्ठयун समापन हुआ क्या विए निकली करिए आज सक्सांती जो करोना आने वाली उससी सुख्सांती मिलेंगी वो सब को बक्तों को आच्छा सुख्सांती नौगार राखेंगे इसलिए हमने निकाल लिए नवगर पंचकों सी एकादर से आमोस तक की आज पांदिन पूरे हुए गए भंडाराग पाके अपने भक्ते लोग अपने घर जाएंगे यह पिछतर किलिमेटर चले अपना अपना घर अपना घर को चिला सबी मत्यपजे अच्छा रहे सुक्त सांती रहे नवगरा भगवान अपने मत्यपजे में पहले ही पसीद नवगरी नगरी है ग्रुणा तो यह क्या महाप्रात्मा यह करोना आप आए निकाए किसी को नहीं यह पिमारी सांती हो जाए सब नावगरा भगवान से सांती करने के लिए आए अपना अपन हुआ आज से पांच दिवस परू के यात्रा चालू होती है खरगोन और निमार अंचल की सबसे बड़ी पंचकरोशी यात्रा है जो सतर से पिच्चोतर किलोमीटर पांच जिन में चलके आज समात्ती होती है हजारों की तादाद में माता, बहन, बुजुर्ग, किसान, गरीब, दली सब लोगी इस यात्रा में सामील होते हैं पंचकरोशी यात्रा में हजारों आदमी का भंडारा होता है, आज उसी भंडारे के तातम में समात्ती बे भंडारे का आउजन किया गया है, जो अभी चल रहा है और आज अमने निमाड के उन्नती निमाड में प्रगती निमाड में खुब अच्छी बारिच हो, और कोरोना इश्वर से प्रार्थना करी कि कोरोना की महामारी देश के अंदर नहीं प्रवेश करे और कोरोना की महामारी नहीं आए, एसी प्रार्थना के साथ आज आरती और महाप्रसादी का आईजन किया गया है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल हैस्ट जर्डिल 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे तेल आइपोन को दबाना बिल्कुल बिना मुले